सभी प्यारे भाई मैं लोको नमस्कार जो LSE की तयारी कर रहे हैं मैं हूँ डॉक्टर शितिच गोस्वामी BVAC and A.H. MVAC from CVAS विकानेर राजुवास मैं फिलहाल वेटनरी आफिसर हूँ राजस्थान गौर्नमेंट में मेरी RPSC की रैंक ओवरॉल थी 49 और मैं आप लोगों के ल आज की क्लास होने वाली है Animal Nutrition की जिसमें हम देखेंगे vitamins और minerals से related जो भी questions बनते हैं जो बहुत important questions होते हैं उनको discuss करते हैं चलिए देखते हैं पहला question निमनलिकत में से कौन सा vitamin वसा में घुलनशील नहीं होता है options है vitamin A, vitamin E, vitamin C और vitamin D तो देखें दोस्तों vitamin A, D, E, K वसा में घुलनशील नहीं होता है यह जल में घुलनशील होता है तो इसका answer जाएगा 3 vitamin C, अगला question, vitamin A की कमी से होने वाला रोग है, rickets, white muscle disease, ratondi और scurvy तो देखो दोस्तों इसका answer होगा ratondi, night blindness, vitamin A की कमी से होता है comment करके बताएंगे, rickets, white muscle disease और scurvy किसकी कमी से होता है, तो जिन भी students को सही answer आता है, इन तीनों disease के संबंदित vitamin आप comment में लिखेंगे अगला question, छोटे जानवरों या बच्चों में हड्डियों का मुड़ जाना या फिर विकरत हो जाना किसकी कमी से होता है, बड़ा इच्छा question ने कई बार पूछा जाता है, calcium, vitamin E, vitamin D3 और 1 वतीन दोनों तो दोस्तों हड्डियों का जब भी संबंद आएगा, तो calcium और vitamin D3 दौनों होगा, तो answer जाएगा इसमें 4, 1 और 3 बोट अगला question, निम्लेकित में से कौन सा vitamin, anti-hemorrhagic vitamin होता है, तो options है, vitamin K, then vitamin E, vitamin D3 और 1 वतीन दोनों दोस्तों, anti-hemorrhagic vitamin होता है, vitamin K, जब भी bleeding होती है, तब हम vitamin K का injection भी लगाते हैं next question दोस्तों, निम्लेकित में से कौन सा खनिज, vitamin E के साथ, पशु के आहार में आवशक होता है पहला sodium, दूसरा potassium, तीसरा selenium, और चौथा magnesium तो दोस्तों हम सब को पता हैं कि selenium जो है, vitamin E के साथ, पशु आहार में आवशक होता है milk fever की अवस्था में गाए को किस चीज का injection लगाया जाता है बहुत अच्छा question है दोस्तों, DNS, D25, RL या CBG तो हमें पता है, CBG का injection लगता है, जिसका पूरा नाम होता है, calcium borogluconate तो इसका अंसर होगा fourth, next question निम्द लिकित में से कौन सा vitamin, ascorbic acid के नाम से भी जाना जाता है पहला है vitamin C, दूसरा है vitamin D, तीसरा है vitamin A, और चौता है vitamin B तो दोस्तों, आंसर होगा vitamin C, vitamin C जो है, उसे हम बोलते हैं ascorbic acid अगला question, निम्द में से कौन सा vitamin हे बनाने के दोरान पादब की पत्तियों से नश्ट हो जाता है बहुत अच्छा question in nutrition से related है, vitamin C, या vitamin D, या vitamin A, या vitamin B तो दोस्तों, इसका आंसर होगा vitamin A, vitamin A धूप में sunlight में नश्ट हो जाता है, बहुत अच्छा question है next question, निम्द में से किस vitamin की कमी से मुर्गियों में curd, toe, paralysis नमक रोग हो जाता है, जिसमें उनके जो पंजे होते मुँ मुढ जाते है vitamin B1, vitamin B2, vitamin B12, या vitamin B3, इसका आंसर होगा vitamin B2 बहुत अच्छा question है दोस्तों, बहुत बार पुछा गया question है vitamin B2 अगला question, निम्द में से किस खनिज की कमी से मुवेशियों में grass, titan ही नामक रोग हो जाता है, ये भी कई बार पुछा गया question है और field में भी काफी मिलता है, manganese, या magnesium, या sodium, या calcium बहुत से लोग confused रहते हैं, इसका आंसर होगा magnesium, mg इसका आंसर होगा magnesium, mg, grass, titan ही का कारण तो दोस्तों ये 10 question थे आज की class के, और उमीद करता हूँ आपको ये पसंद आए होंगे और आज आपके लिए question है, जिसका आप जवाब comment box में देंगे, आज का question है अगर गाए केवल सुखा चारा खा रही है, और चाटा जिसको concentrate कहते हैं, नहीं खाती है और उसकी सांस में से मीठी गंद आ रही है, तो ये किस रोग के लक्षन है तो इस question का जवाब आप लोग comment box में करेंगे, जो answer सही देगा, उसको मैं अगली वीडियो में उसे student का नाम लूँगा